हेलो दोस्तों, अगर आपका भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या SBI में अकाउंट है तो इस अकाउंट में कितना बैलेंस हमें मेंटेन करना पड़ता है। इसमें दो प्रकार के अकाउंट बैलेंस मेंटेन होते हैं, जिसमें आप सीएससी सेंटर या ब्रांच से या ऑनलाइन वीडियो केवाईसी के जरिए अकाउंट ओपन किए हों। तो इसमें क्या है कि आपको दो तरह के मिलते हैं, जिसमें एक जीरो बैलेंस होता है, एक एक हज़ार मेंटेन या पाँच सौ मेंटेन होता है। तो इन तीनों में आपको कौन सा अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करना चाहिए, एक हज़ार या पाँच सौ या जीरो रुपया। तो ऐसे में सबसे सवाल पहले आता है कि आपने अकाउंट किस प्रोसेस से ओपन किया है या किस जरिए से आपने जो है अकाउंट को ओपन करवाया है, चाहे आपका कोई भी प्रोसेस।
सबसे पहले हम बात करते हैं जीरो बैलेंस अकाउंट फैसिलिटी की। जीरो बैलेंस अकाउंट तभी आपको इसमें मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं होती है जब आप घर बैठे ही वीडियो कॉलिंग के जरिए आप इनके SBI के वेबसाइट से या योनो एप्लीकेशन से अकाउंट ओपन किए हो, तो इसमें जो है आपको एक रुपया भी मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि ये एक फ्रेश जीरो बैलेंस अकाउंट होता है। इसमें आपको लाइफ टाइम फ्री रहता है कि आप कभी भी एक रुपया मत रखिए, कोई भी आपको चार्ज नहीं देना होगा। लेकिन आपको 500 रुपया तब मेंटेन करना पड़ता है जब आप किसी ग्राहक सेवा केंद्र या सीएससी सेंटर वगैरह से SBI के पॉइंट से जब अकाउंट ओपन करते हो, जो कि एक छोटे मोटे विलेज एरिया में ब्रांचेस होते हैं या कहीं भी अलग जगह पे एक ब्रांच होता है जहां पे कोई उतनी फैसिलिटी नहीं होती है, जिसमें आप बीस हज़ार तक का ही लेन देन कर सकते हो। उस अकाउंट में जो है आपको फाइव हंड्रेड पाँच सौ रुपया मेंटेन करना पड़ता है, नहीं तो आपको जो है प्लेटिनी लगती है, यानी कि प्लेटिनी मतलब चार्ज, जो कि आपको बैंक ऑटोमेटिकली, आप कभी भी अकाउंट में पैसे रखोगे तो वो चार्ज जो है बैंक ऑटोमेटिकली काट लेगी। आपका जितना भी चार्ज बनता है, चाहे वो दस रुपये बने या सौ रुपये बने, बैंक जो है ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से काट लेगी।
और एक हज़ार रुपया उन्हें मेंटेन करना पड़ता है जो कि होम ब्रांच से ओपन करते हैं, यानी कि जो सिटी एरिया के या उससे बड़े एरिया के जो ब्रांचेस होते हैं उनमें आपको एक हज़ार रुपया मेंटेन करना पड़ेगा। अगर एक हज़ार रुपया मेंटेन नहीं करते तो ऐसे में आपको सबसे ज़्यादा चार्ज वसूले जाएंगे, क्योंकि वे वो जो ब्रांच होता है वो एक मेन ब्रांच होता है, इसीलिए उसमें जो है आपको balance minus charge, balance bounce charge और साथ ही साथ अगर ई मिनट वगैरह और अगर आपने चेकबुक या डेबिट कार्ड फैसिलिटी ले रखी है और उसमें पैसे नहीं रखते तो आपका जो है इससे ज़्यादा चार्ज काटा जाएगा। वैसे तो SBI सिर्फ आपको एटीएम कार्ड का चार्ज ही एक साल में लेती है एक सौ सैंतालीस रुपये पचास पैसे, और state bank of India others कोई भी चार्ज नहीं लेती है। तो ऐसे में अगर आपको आप कहाँ से अकाउंट ओपन करवाए हैं उस हिसाब से आपको जो है बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता है। अगर नहीं करते हैं तो आपका जो है अकाउंट से ऑटोमेटिकली बैलेंस जो है माइनस होता रहेगा और बैंक वाले चार्ज काटते रहेंगे। तो जो वीडियो कॉलिंग के जरिए अकाउंट ओपन किए उनको तो कोई चिंता नहीं है, वो बिंदास फ्री जीरो बैलेंस यूज़ कर सकते हैं। जो ब्रांच से या सीएससी सेंटर से अकाउंट ओपन करवाएं तो उनके लिए थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि उनको जो है फाइव हंड्रेड एक हज़ार करना पड़ेगा, नहीं तो उनको जो है बैंक ऑटोमेटिकली चार्ज काटती रहेगी। आई होप आपकी ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वैसे अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ओवरऑल देखा जाए तो सबसे बेस्ट अकाउंट है जो वीडियो कॉलिंग के माध्यम से फ्री जीरो बैलेंस अकाउंट है। Like share subscribe, thank you so much.